अगर आपका मन आपकी बात मानता, क्या आप चिंता पैदा करते? बस ये सरल साधना कीजिए, आप सभी, अगर आप कोई दूसरा योग नहीं कर सकते, तो आप इतना तो करी सकते हैं, न? आप देखेंगे, कि आपकी आधी चिंता शान्त होनी शुरू हो जाएगे, क्योंकि वास्तव में संघर शिर्स बात का है, कि आपके भीतर दो हयाम हैं, अगर आपका मन आपकी बात मानता, क्या आप चिंता पैदा करते? नहीं, इसलिए जवाबों के लिए कहीं और मत देखिए, कहीं भी दूसरी जगा, बात बस इतनी सी है, कि आपका अपना शरीर और मानसिक धाचा, आपके बात नहीं मान रहे हैं, तो आपने बहुत सी बाते कहीं, मैंने कोशिश कहीं, और ये पूरी कैलिफोनिया में जो बड़े-बड़े शब्द घूम रहे हैं, खासतोर पर उसे सरेंडर करने के बारे में, इसे जाने देने के बारे में, ऐसी किसी चीज ने एक भी विक्ति के लिए काम नहीं किया है, कभी भी है, क्या इसने किया है, मैं आपसे पूछता हूँ, आपको चिंता है, उसे जाने देने की कोशिश कीजिए, क्या ये चली जाती है? यहां तक कि फ्लू भी, कमभख्त फ्लू तक नहीं जाता। आया ना, साधरन से सर्दी भी नहीं जाती है, आप कहते हैं, जाओ क्या ये चली जाती है? इसलिए हमें समर्पन के इन सजावती चक्रों में नहीं पढ़ना चीए ये सब इधर उधर की बात हैं कोई नहीं जानता कि समर्पन क्या है क्यूंकि जब ऐसा होगा तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि ऐसा हुआ आप ऐसा नहीं कर सकते, मैंने समर्पन कर दिया ये कैसे संभव है? तो उन चीज़ों को छोड़ कर खास तोर पर जैसे मैंने कहा है, आपने यूजर मैनुविल को नहीं पढ़ा है, कि ये कैसे काम करता है? हमें इस पर ध्यान देना होगा. ये सिस्टम इस तरह से बना है, कि अगर आप अपना हाथ ऐसे रखें, तो ये एक तरीके से काम करेगा. अगर आप ऐसे करें, तो ये दूसरी तरीके से काम करेगा. ये एक अगभुत प्रक्रिया है. अगर ये कोई सरल चीज होती, तो हम इसे छेनी हतोड़ी से कूट पीट कर सही आकार में ले आते, ठीक है? ये बहुत साधा परिश्कृत है. ये मशीन असाधारन रूप से जटिल है. ये जिस चीज के लिए बनी है, उसे उस तरह इस्तिमाल करने के लिए व्यक्ति को एक निश्चित तरह का ध्यान देने की जरूरत है. वरना ये खुद को अस्तव्यस्त कर लेगी. अब कई कारक हो सकते हैं, जनेटिक कारक हो सकते हैं, सामाजिक कारक हो सकते हैं, कुछ पालन पोशन के मुद्दे हो सकते हैं, तमाम तरह की चीज़े हैं पर अपनी समस्याओं के लिए इन में से किसी भी चीज़ को कारण मन ठहराइए जरूरी बात बस ये है आप अपने मन को वैसे नहीं रख पा रहे हैं जिस तरह से आप उसे चाहते हैं आपकी बस यही समस्या है है ना जिस पल आप कारण देते हैं कि मैं ऐसा इसलिए हूँ क्योंकि मेरे पिता ऐसे थे मैं ऐसा इसलिए हूँ क्योंकि मेरे दादा के जेनेटिक्स ठीक नहीं थी, तो समझी आप खत्म हैं. क्योंकि आब हम उन व्यक्तियों को बदल नहीं सकते. अब आप कोई अलग पिता या दादा नहीं चुन सकते, अब वो बीच चुके हैं. पर आप इसे रूपांतरिद कर सकते हैं. आपको ये समझना चाहिए, अब भी इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपको चिंता का विकार है. फिर भी, अगर आप एक गाजर का टुकड़ा भीतर डालते हैं, तो यहाँ एक ऐसी बुद्धिमत्ता है, जो एक गाजर को एक मनश्य में रूपांतरिद कर सकती है. इसका मतलब हर रोज आपके भीतर एक नए शरीर का निर्मान हो रहा है, है ना? टुकड़ों में हर रोज एक नए व्यक्ति का निर्मान हो रहा है. जब स्रिष्टि का स्त्रोत आपके भीतर काम कर रहा है, और लगातार एक नए मुनश्य का निर्मान हो रहा है, अगर आप इसकी थोड़ी सी भी जिम्मेदारी ले ले लें, तो आप पूरी तरह से एक नई शारिरिक और मानसिक पक्रिया का निर्मान कर सकते हैं. हमारे साथ कुछ ऐसा हुआ, पिछले साल हम लोग तिबत में ट्रेकिंग कर रहे थे, मैं एक टेंट में था, मैं कुछ काम कर रहा था और दूसरा एक व्यक्ति एक सेब काट रहा था, आपको इन दुनों मिलने वाले चीनी मिट्टी के चाकों का पता है, तो पास में दूसर परेशान करता है, मैं ऐसे देखता हूँ, क्योंकि ये एक बड़ा अदमी है, अगर वो कोई बच्चा होता, तो अलग बात थी, तब हमें देखना होता कि वो चाको कैसे इस्तेमाल कर रहा है, वो एक पूरा बड़ा अदमी है, और चाको को तेज धार ही होना चाइए, अग बहुत तेज चाको है, दिहान रखना, मैंने का आप बस करो, वो एक बड़ा अदमी है, उसे अकेला छोड़ दो, उसे पता है चाको को कैसे इस्तेमाल करना है, वो एक छोटा से चाको नहीं समाल सकता, ये कोई बहुत भारी मशीनरी या अंतरक्षियान या ऐसा कुछ नहीं मिन्टों में वो उससे फुस पसाती है, बहुत ध्यान रखना ही, बहुत तेज है, और अगले दो मिन्टों में वो अपनी उंगली काट लेता है, उसके बाद मैंने आभाने ले ठीक, यही सब हो रहा है, जीवन के साथ यही सब हो रहा है, आपके पास एक बुद्धी है, ज आपके हाथ में एक बहुत तेज चाकू है, पर आपका हाथ स्थिर नहीं है, जरा देखिए, यह आपका ही मन है, जो सारी पीड़ा पैदा कर रहा है, हाँ या नहीं, तो आपके पास एक बहुत तेज चाकू है, यह जितना धारदार होगा, उतने ही आप खुद को काट लें तो हमें चाकू को कुंद नहीं करना है, हमारे पास बस एक स्थिरहात होना चाहिए, है न, इसके बारे में कुछ नहीं किया गया है, लोग इन तमाम शांतिकर दवाओं और बकवास के साथ जो आप लेते हैं, उससे चाकू को कुंद करने की कोशिश कर रहे हैं, चाकू को क्योंकि अगर आप अपने होनी की संभावना को ही कम कर देते हैं, तो सब ठीक होगा, अगर हम आपका आदा दिमाग हटा दें, तो आप काफी शांत रहेंगे, क्योंकि चिंता पैदा करने के लिए थोड़ा दिमाग लगता है, अगर हम सच मुझ में आपका आदा दिमाग ह मन जो खोज रहें, मन जो खोज रहा है, वो किसी तरह असीम होना है, किसी तरह, और अगर ऐसा होना है, तो आपको एक स्थिर आधार बनाना होगा, चाकू को हटाने की जरूरत नहीं है, चाकू को कुंद करने की जरूरत नहीं है, बस हाथ को स्थिर रखने की जरूरत है, को कोई प्रक्रिया नहीं करनी है, इनर इंजिनिरिंग का योग का बस यही अर्थ है, जब मैं योग कहता हूँ, कैलिफॉर्णिया में रहने की वज़े से उन सभी असंभव मुद्राओं की कल्प नामत कीजिए, योग का अर्थ मुद्राएं नहीं है, योग का अर्थ है मिलन, ये मिलन का पहला रूप है, आपका दाया और बाया, ये से योग में पिंगला और इडा कहा जाता है, ये आपके भीतर पौरोश और उस्त्रेन है, इन्हें बस एक साथ कर दें, आप बस ये सरल साधना कीजिए, अगर आप दूसरा को योग नहीं कर सकते, तो इतना तो करी स सकते हैं, आप ऐसा कीजिए, जो आपके जीवन से संबंदित हो, ये चड़ता हुआ सूरज हो सकता है, सूरज उपर आ रहा है, सूरज के उपर आए बिना इस गरा पर आपका स्तुत्व ही नहीं होता है, आपके भीतर जीवन की गर्माहाट सिर्फिस लिए है, क्योंकि सूर आप खाते हैं, सूरज, जिस धर्ती पर आप चलते हैं, जिस हवा में सांस लेते हैं, जो पानी पीते हैं, जो लोग आपके आसपास रहते हैं, इनमें से कुछ भी चुन लीजे, बस ये कीजे, आपके दाएं और बाएं को पूरी तरह एक साथ कर दीजे, इस तरह नहीं, इ इलकुल सीधे, ठीक है, बस किसी ऐसी चीज की ओर देखे, जो आपके लिए सच में माहिने रखती है, शायद सूरज, शायद आकाश, शायद बादल, शायद एक पेड़ या कोई व्यक्ती, शायद एक बच्चा, एक जानवर, कोई माहिने ने रखता कि क्या, बस उसकी ओर दे आप दिखेंगे कि आपकी आधी चिंता शान्त होनी शुरू हो जाएगी, क्योंकि वास्ताव में संघर्ष ये है कि आपके भीतर दो आयाम है, मैं इसके विस्तृत विवरण में नहीं जाना चाहता, क्योंकि योग, शरीर विज्ञान इसके बारे में विस्तार से बताता है लेकिन सरल शब्दों में कहें तो आधुनिक चिकित साविज्ञान आपको बता रहा है कि एक दाया दिमाग है और एक बाया दिमाग है, ठीक है? बस इन दोनों चीज़ों को एक साथ रख दीजे, ऐसे किसी भी चीज़ की और परम प्रेम और प्रशंसार से देखिए, जो आपके लिए माहिने रखती है वो आपके पत्नी हो सकती है, आपके पती हो सकते हैं, आपकी संतान हो सकती है, एक पेड़, एक कुता, आकाश, सूरज, चान, इन में से हर चीज़ आपके जीवन के लिए जरूरी है, कैसा नहीं? आप इन में से जिस भी चीज के साथ जुड़ाव महसूस करते हैं इन दोनों चीजों को एक साथ रखते हुए उनकी और परहम मधुरता से देखिए ये पहचानते हुए कि वे आपके लिए कितने जरूरी है कई चीजें बदल जाएंगे ये योग का पहला रूप है अगर मैं ये करता हूँ तो ये मुश्किल हो जाता है और नमस्कार करने के कई तरीके हैं इस तरह इस तरह इस तरह ये सबसे सरल चीज है यहीं से शुरू कीजे ठीक है हुआ है